नमस्कार मित्रों, आप सभी का Kuch Baate Waate में स्वागत है दोस्तों। दोस्तों, 3 lakh Logo ने आज Rally nikali है। Rally किसके समर्थन में? जी हाँ दोस्तों, Rally nikali गई है फ्री Palestine के समर्थन में और indirectly Hamas के समर्थन में। उस Hamas के समर्थन में जिसने कि 7 अक्टूबर को israel में घुसकर 1400 लोगों को मार डाला, बेदर्दी से मार डाला दोस्तों, और 250 लोगों को अगवा करके लेके चले गए। और आज तक ये नहीं पता चला है लोगों को कि उन 250 लोगों का क्या हुआ। और London जैसे देश, London में अगर इस तरह से ऐसे आतंकवादियों के लिए समर्थन है तो ये कहीं ना कहीं दर्शा रहा है कि यूरोप में या फिर आप जो कि जिस तरह से प्रदर्शन हो रहे हैं इन लोगों के लिए, ये दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं काफ़ी बड़ी परेशानी इन देशों में है और ये देश इसको कैसे टैकल करेंगे इनको सोचना पड़ेगा। और जिस तरह से अभी दिख रहा है, जिस तरह से Hamas के लिए प्रदर्शन हो रहे हैं, उन आतंकवादियों के लिए प्रदर्शन हो रहे हैं, या ये आ, मुझे नहीं लग रहा है कि वहाँ की सरकारें अभी जो है अपना सर पकड़ के बैठी होंगी और वो ये सोच रही होंगी कि हम इस स्थिति से कैसे बाहर निकलें, यहाँ से अपनी जान कैसे बचाएं, क्योंकि जो अभी चल रहा है इसके खिलाफ एक और साइलेंट, अभी, अभी तक तो साइलेंट है, वो धीरे-धीरे अपना सर खड़ा कर रहा, कर रहा है। और वो दोस्तों है वो वहाँ का राइट विंग, जो काफ़ी समय से लिबरल्स के उसके अंदर जो था, काफ़ी समय से वो चुप था। और लेकिन जैसे जैसे ये जो प्रदर्शन है उग्र होते जाएंगे, वैसे वैसे वो लोग भी उग्र होते जाएंगे। ये खाली समय का, समय की बात है दोस्तों कि कब तक ये जो, जो एक आग जो नीचे जल रही है वो कब तक आ, आ, क्या बोलते हैं सतह पे आएगी। और शायद से ये जितने भी यूरोपियन कंट्रीज़ है, western countries है, जिस तरह से आप अगर आप देखें कि लोग आपस में लड़ रहे हैं और जो लोग यहो, जो लोग israel का समर्थन कर रहे हैं उनको पीटा जा रहा है। और ये सिर्फ एक देश में नहीं हो रहा है, यह आपको अमेरिका के बड़े-बड़े यूनिवर्स, यूनिवर्सिटीज़ से लेकर उनकी सड़कों से लेकर आपके पूरे के पूरे यूरोप में चल रहा है। और ये एक दुखद बात है जहाँ पर कि आ, कहा जाता था कि एक डेमोक्रेसी है, एक आ, लिबरल समाज है, जहाँ पर कि जहाँ के लोगों की सोच जो है काफ़ी उन्नत है, लेकिन अब देख के लग रहा है कि उनकी सोच जो है वो ऐसी जगह पे आके खड़ी हो गई है या फिर एक ऐसे daldal में fas गई है दोस्तों कि उस daldal से वो लोग निकल नहीं पा रहे हैं। उस उनकी सोच में कुछ नया नहीं आ रहा है या फिर वो सोच ही नहीं पा रहे हैं, कुछ किसी चीज़ों को इंटरप्रेट नहीं कर पा रहे हैं। ये बहुत बड़ी परेशानी है दोस्तों। अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही। आप भी सोचिए किस हालत में है अभी यूरोप वाले और आपके साथ साथ आपके अमेरिका वाले, और वो उस हालत से कैसे निकल पाएंगे, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है दोस्तों। अगर नहीं निकल पाएंगे तो आ, वो एक बड़े परेशानी रहेगी उनके लिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं।